पैसो की तंगी से परिशान इस एक्ट के हालत में आया सुधार कहा कभी सोचाना था कि ऐसा दिन भी देखना पड़ेगा कौन है ये एक्ट जो है इतना जादा परिशान आईए जानते हैं ससुराल सिमर का एक्ट आशिश रोई कुछ समय पहले अस्पताल में भरती हुए थे उन्होंने फेस्बुक के जर्ये लोगों को जानकारी दी थी कि वो डायलसिस पर है और इलाज कराने के लिए उन्हें पैसो की जरूरत है डायलसिस अभी भी चल रहा है समय के साथ मेरी हालत बहतर होगी मुझे पूरी उमीद है जिन लोगों ने आशिश की पैसो से मदद की वो उनका शुक्रिय अदा करते हुए क्याते हैं कि मैंने अभी तक बहुत शानदार जिन्दगी जी है कभी सोचा नहीं था कि एक दिन ऐसा भी देखना पड़ेगा मैं सभी लोगों की मदद को वापस करूँगा जिन्होंने इस समय मेरी मदद की है बस जल्दी से मैं ठीक होकर शूटिंग पर वापस लोट जाओ 55 साल के आक्टर आशिष ने अपने 6 महीने की सेविंग अपने हेल्थ पर लगा दी आपको बता दे कि इस साल के शुरुआत में आशिष बिमारी के चलते अस्पताल में भरती हुए थे उनके शरीर में करीब 9 लेटर पानी जमा हो गया था डॉक्टर्स ने कड़ी मशकत के बाद उनके शरीर से पानी निकाला था गौर तलब है कि आशिष ने ससुराल से मरका बनेगी अपनी बात येस बॉस बाबहु और बेबी मेरे अंगने में कुछ रंग प्यार के ऐसे भी और आरंब जय से कई टीवी शोज में काम किया है वेल वी होप आशिष जल से जल ठीक हो जाएं टेलिविशन की लीटिस न्यूज और गॉसप के लिए हमारे चैनल टेली मसालो को सब्सक्राइब ज़रूर करें